Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी worksheet number nine social science की है बेटा, सेवन्थ क्लास के बच्चों के लिए तेईस तारीख की है, ठीक है, जिसमें आज हम पढ़ेंगे दिल्ली सल्तनत के बारे में, ठीक है, या दिल्ली सुल्तान्स के बारे में हम पढ़ने वाले हैं बेटा। चलिए स्टार्ट करते हैं। Although inscriptions, coins and architecture provide a lot of information, especially valuable are histories, ठीक है। तारीख सिंग, तारीख सिंगुलर मतलब कि तारीख मतलब बेटा सिंगुलर वर्ड है, और त्वारीख क्या है, प्लूरल वर्ड है। रिटर्न इन, रिटर्न इन फारसी, ठीक है, the language of administration under the Delhi Sultan, ठीक है। तो बेटा क्या कहना चाह रहा है ये, ऑल्दो द इंस्क्रिप्शन मतलब कि जो हमें इतिहास के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है अपनी हिस्ट्री के बारे में, वो हमें पीछे के लिखे हुए अभिलेखों से मिल जाती है, सिक्कों से मिल जाती है, कौन से प्रचलित थे, या आर्किटेक्चर मतलब उस तम-, समय पर कोई किस तरीके से भवनों का निर्माण किया जाता था, उससे हमें उस समय की हिस्ट्री के बारे में पता चलता था, ठीक है। लेकिन बेटा इसके अलावा जो दिल्ली की सल्तनत है उसके बारे में हमें जो अत्यधिक इन्फॉर्मेशन मिलती है वो हमें मिलती है त्वारीख से। अब ये त्वारीख क्या होता है, ये फ़ारसी में लिखा गया है, ठीक है, और ये लैंग्वेज किसकी थी, एडमिनिस्ट्रेशन लैंग्वेज थी दिल्ली सुल्तान्स की, ठीक है। उस समय पर जो शासक थे उनकी ये फ़ारसी एक एडमिनिस्ट्रेशन लैंग्वेज थी, ठीक है। और ये जो इन्फॉर्मेशन है बेटा त्वारीख के अंदर उस समय कौन-कौन सी घटनाएँ होती थी, कब होती थी, क्यों होती थी, क्या कारण थे, ये सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ पर लिखी होती है। तो इसलिए हमें दिल्ली सल्तनत के बारे में या दिल्ली सुल्तान्स के बारे में वहाँ से इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। अब बेटा ये त्वारीख लिखता कौन है, the authors of Tawarikh were learned man. जो ऑथर थे त्वारीख के वो क्या थे बेटा, पढ़े लिखे लोग थे, जैसे कि सेक्रेटरीज थे, एडमिनिस्ट्रेट एडमिनिस्ट्रेटर्स थे, ठीक है, पोइट्स थे, कोर्टियर्स थे, ठीक है, who both recounted events and advise rulers on governance. तो क्या करते थे बेटा, जो सारी घटनाओं का वर्णन करते थे इसमें लिखते वक्त, ठीक है, और उनको सलाह भी देते थे कि किस तरीके का शासन उनको करना चाहिए, और एम्फेसाइज करते थे the importance of just rule, मतलब कि अच्छे तरीके से शासन को चलाने की इनको चलाने पर बल देते थे वो, ठीक है, यानी कि उनको सलाह भी देते थे और बल देते थे उस पर। अब बेटा देखो ये तो थी उनकी अच्छाई, लेकिन उनमें कुछ कमियां भी थी, ठीक है। The authors of Tawarikh live lived in cities mainly Delhi. तो बेटा जो ऑथर्स थे, लेखक थे त्वारीख लिखने वाले, वो क्या थे, ज़्यादातर गा-, शहरों में रहते थे और hardly ever in the village, और मतलब शायद ही गांव में रहते हो या गए हों। They often wrote their histories for sultan in the hope of rich rewards. और बेटा वो ये जो हिस्ट्री लिखते थे बेटा, उनके बारे में वर्णन करते थे, वो क्यों करते थे, उनसे उनको क्या मिलते थे, इनाम मिलते थे। अगर वो अपने लेख में तारीफ़ करेंगे उनकी तो क्या मिलेगा, राजा खुश होगा और वो उनको क्या देगा, इनाम देगा। तो इसी की आशा में वो ये सब लिखते थे। और बेटा ऐसा लिखेंगे तो उनकी बुराई तो करेंगे नहीं, उनकी तारीफ़ ही करेंगे। तो these author advise ruler on the need of preserve an ideal social order based on birth right and gender distinction, ठीक है। अब ये क्या मतलब बेटा कि जो ये थे ये क्या कहते थे, शासकों को ज़्यादातर किस तरीके के शासन पर जोर देते हैं थे कि किस तरीके का शासन उनको करना चाहिए और कैसी सलाह देते थे कि उनका जो है जन्मसिद्ध अधिकार है शासन करना, ठीक है। और ये देते थे जेंडर डिस्क्रिमिनेशन, डिस्क्रिमिनेशन यानी कि बेटा या डिस्टिंक्शन बोल लो, कुछ भी बोल लो, जो लिंग पर आधारित जो शासन होता था, ठीक है, मतलब कि जो, जो वो कहेंगे जैसे कि लड़के नहीं करेंगे, लड़के करेंगे सिर्फ लड़कियां नहीं करेंगी शासन, उस समय पर इस तरीके की जो शासन व्यवस्था थी उस पर जोर देते थे और उसको आदर्श मानते थे एक तरीके से। लेकिन इससे सभी लोग सहमत नहीं हो पाते थे इनसे, इसी वजह से, ठीक है। अब यहाँ पर बेटा कुछ रूलर्स हैं जो दिल्ली के उस समय पर थे, उनके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दी है, किसने कब तक किस समय तक राज किया है, ठीक है। <coughs> जब सबसे पहले क्या है बेटा, राजपूत डायनेस्टीज, ठीक है। तो इसमें क्या था बेटा, तोमर्स अर्ली ट्वेल्थ सेंचुरी, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या हो बेटा, राजपूत डायनेस्टी थी, उसमें क्या थे, तोमर्स थे, जिन्होंने क्या किया था, ग्यारह पैंसठ, जो ग्यारह सौ पैंसठ था तब से उन्होंने क्या किया था, शासन करना शुरू किया था। और देखो कब तक किया उन्होंने, ग्यारह सौ बानवे तक, ठीक है। फिर अर्ली तर्किश रूलर्स, फिर उसके बाद बेटा किसने किया, अर्ली तर्किश रूलर्स ने बारह सौ छः से बारह सौ नब्बे तक किया। उसके बाद बेटा जो खलजी था या खिलजी हो, खिलजी डायनेस्टी उन्होंने किया, फिर बारह सौ नब्बे से तेरह सौ बीस तक शासक शासन, ठीक है। उसके बाद तुगलक जो डायनेस्टी थी बेटा उन्होंने तेरह सौ बीस से चौदह सौ चौदह तक किया। फिर सैयद डायनेस्टी ने किया, ठीक है। फिर उसके बाद लोधी डायनेस्टी ने, इस तरीके से सबने धीरे धीरे हर मतलब कि कुछ समय तक अंतराल तक सबने शासन किया दिल्ली पर, ठीक है। अब बेटा कुछ और इन्फॉर्मेशन लेते हैं। जो Delhi first become the capital of a kingdom under the Tomar Rajput. तो बेटा देखो सबसे पहले जो दिल्ली थी वो किसकी राजधानी बनी थी, किस साम्राज्य की, जो तोमर राजपूत थे उस समय पर उनके, उनकी मतलब कि उनके साम्राज्य में दिल्ली को पहले क्या बनाया गया, राजधानी। Who were the defeated in the middle of the twelfth century of by the Chauhans, ठीक है, जो कि बेटा किसके द्वारा हरा दिए गए थे, बाद में चौहान के द्वारा हरा दिए गए थे, ठीक है। Also referred as the Chahmanas, ठीक है, जिनको बेटा इस नाम से भी जाना जाता था, चाहमानस के चौहानों को, ठीक है। और ये अजमेर के थे। It was under the Tomaras, Tomaras and या तोमर्स बोल लो, it was under the Tomars and Chauhans that Delhi became an important commercial centre. तो बेटा देखो ये, ए, तोमर और चौहान ही थे जिन्होंने क्या किया था, दिल्ली को एक इम्पोर्टेंट कमर्शियल सेंटर बना दिया था, मतलब कि व्यापार का एक बहुत बड़ा केंद्र बना दिया था, ठीक है। मैनी रिच जैन मर्चेंट, यानी कि जो जैनी व्यापारी थे बेटा वो वहाँ पर रहने लगे थे शहर में आकर, एंड कंस्ट्रक्टेड सेवरल टेम्पल, और उन्होंने कई तरीके के मंदिर वहाँ पर बनवाए, ठीक है। कोइंस, कोइंस मिंटेड हेयर, और कई तरीके के बेटा जो सिक्के हैं वो बनाए गए। एंड कोल दहलीवाल, ठीक है, या दहलीवाल, तो इनको क्या बोला जाता था, दहलीवाल बोला जाता था इन कोइंस को। And had a wide circulation, और जिनका बहुत ज़्यादा प्रचलन था।
The trans the transformation of Delhi into a capital that control vast areas of the subcontinent started with the foundation of the Delhi Sultanate in the beginning of the thirteen century. अब बेटा देखो क्या बोल रहे हैं ये कि जो ट्रांसफॉर्मेशन था दिल्ली का एक कैपिटल के रूप में वो कंट्रोल किया गया था vast areas of the subcontinent started. तो ये जो दिल्ली थी वो कंट्रोल करती थी बहुत ही बड़े एरिया को, सब कॉन्टिनेंट जो उपमहाद्वीप है उनकी शुरुआत में, ठीक है। और फिर ये फाउंडेशन बनी दिल्ली सल्तनत की, ठीक है, नींव बना इसी चीज़ का in the beginning of the thirteen century. और थर्टीन जो मतलब कि तेरहवीं शताब्दी थी बेटा, उसमें ये क्या बना, एक आधार बना किस चीज़ का, पूरे बड़े महाद्वीप को एक तरीके से चलाने के लिए दिल्ली एक ऐसा केंद्र बना जहाँ से सभी चीज़ों को कंट्रोल किया गया। जैसे कि बेटा भारत की राजधानी क्या हो गई, दिल्ली, तो यहाँ से सब कुछ कंट्रोल होता है, ठीक है, पूरा देश इसी तरीके से उस समय पर होता था। अब नेक्स्ट बेटा इसके कुछ क्वेश्चन आंसर हैं वो कर लेते हैं, चलो। अब बेटा देखो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, mention the sources which help us to study history, ठीक है। तो बेटा अब कुछ आपको सोर्स बताने हैं जहाँ से हम स्टडी कर सकते हैं हिस्ट्री को। तो क्या है बेटा, जैसा कि पहला, there are lots of sources which help us to study history such as inscription, coins और आर्किटेक्चर, यानी कि अभिलेख जो पहले के लिखे हुए हैं या सिक्के पहले के प्रचलित या फिर आर्किटेक्चर जो भवनों के निर्माण थे, ठीक है। How can we study the Tawarikh be useful for us, तो how can the study of Tawarikh be useful for us, मतलब कि जो बेटा तवारीख है उनका अध्ययन हमारे लिए कैसे उपयोगी हो सकता है, ठीक है। तो बेटा कैसे उपयोगी हो सकता है, the study of Tawarikh be useful for us to know about the lots of information related to any event because the author of the, ये तवारीख कर लेना बेटा, ठीक है, तवारीख वर लर्न मैन, ठीक है। तो बेटा उनका अध्ययन हमारे लिए उपयोगी इसलिए हो सकता है क्योंकि जो इन्फॉर्मेशन वो लिखते थे किसी भी इवेंट के बारे में, तो जो वो लिखते थे वो लेखक जो है पढ़े लिखे लोग होते थे, जैसे कि सेक्रेटरीज होते थे जिनको सारा ज्ञान होता था, एडमिनिस्ट्रेटर्स होते थे, पोइट्स होते थे, कोमा लगा लेना बेटा बीच में, ठीक है, एंड काउंट एंड कोर्टीज होते थे, ठीक है, who both recounted the event and advise the rulers on the governance and emphasising the importance of just rule, ठीक है। तो वो क्या करते थे, जो उस समय के शासकों को मतलब कि एक अच्छी शासन व्यवस्था को बनाए रखने पर जोर देते थे और उनको जो सलाह देते थे उस समय पर जो घटनाएँ होती थी उसके बारे में या शासन किस तरीके से किया जाए उसके बारे में भी वो सलाह देते थे और पूरा वर्णन करते थे उस घटना का, ठीक है, जो भी होती थी लिखने में। अब बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इसलिए वो उपयोगी होता था तवारीख हमारे लिए। Describe the limitation of the study of Tawarikh. अब बेटा कई बार क्या होता है, जो तवारीख ये लिखे गए हैं लेकिन इनमें क्या सारी बातें तो सच नहीं होती, क्योंकि क्या होता है कई बार ये शासक की तारीफ करने के लिए भी लिखते थे, उनसे इनाम पाने के लिए, ठीक है। तो इसकी लिमिटेशन में हम क्या लिखेंगे, there are some limitation also in study of Tarikh. ये तवारीख कर लेना बेटा सही, तवारीख T W A R I K H, ठीक है, तवारीख।
Because the author of Tawarikh often wrote their histories for Sultan in hope of rich reward, मतलब कि इनाम की आशा में वो लिखते थे। These authors advise rulers on the need to preserve an ideal social order based on the birth right and gender distinction, ठीक है। तो इस बेस पर वो क्या कहते थे कि इस तरीके की शासन व्यवस्था की जाए जिसमें क्या हो, एक जेंडर डिस्टिंक्शन हो, ठीक है, लिंग आधारित हो वो, और जन्मसिद्ध अधिकार हो उसी शासक का उस पर, ठीक है। They their ideas were not shared by everybody, और जो ये आइडियाज़ इनके द्वारा दिए जाते थे बेटा, ये किसी के द्वारा भी मतलब कि इनको सहमति नहीं मिलती थी, सिर्फ यही अपने आप में बोलते रहते थे, ऐसा आम जनता इनको मानती नहीं थी, क्योंकि ये थे ही नहीं मानने लायक बेटा, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन करना या फिर कि एक जन्मसिद्ध अधिकार एक ही राजा करेगा शासक, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा, find out which ruler contributed in the construction of Qutub Minar. कौन से ऐसे शासक है जिन्होंने कुतुब मीनार को बनाने में अपना योगदान दिया है। Collect some more information about the Qutub Minar, और कुतुब मीनार के बारे में आपको कुछ इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करनी है। तो बेटा देखो मैंने कुछ लिखी, आप भी अपनी तरफ से लिख सकते हो। Mainly three rulers contributed in the construction of Qutub Minar, ठीक है, यहाँ पर डॉट लगा लेना। Qutub Minar is a five storey monument, ये पांच मंजिला इमारत है जिसकी शुरुआत क्या हुई, built by Qutubuddin Aibak in eighteen eleven ninety three, यानी कि ग्यारह सौ तिरानवे में ये बनवानी शुरू हुई। लेकिन he could construct only the basement, वो केवल इसका आधार ही बनवा पाया, ठीक है। And three storey made of red sandstone were constructed by his successor Iltutmish. और इसके बाद जो बेटा तीन इसकी मंजिलें थी वो किसके द्वारा बनवाई गई, उसके उत्तराधिकारी जो कि क्या था, Iltutmish. While last two storey were made up of marble and sandstone which were completed by Firoz Shah. और जो बेटा जो लास्ट की दो स्टोरे थी वो किसके द्वारा बनवाई गई, फिरोज शाह तुगलक के द्वारा बनवाई गई। और ये तिहत्तर मीटर ऊंची है and located at Mehrauli in Delhi, और ये बेटा दिल्ली में महलो-, मेहरौली में स्थित है, ठीक है। ये आपकी आज की वर्कशीट है बेटा, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। फिर भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। इस वीडियो में इतना ही, अपना नेक्स्ट टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.